नमस्कार दोस्तों गारगी क्लास्स पर आपका स्वागत है डेट आज की 12 नवंबर 2022 देख लेते हैं इंडियन एक्स्प्रेस के एडिटोरियल आइडिया बेच से इंपोर्टन आर्टिकल्स जो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हमारे पास में जो इशूस उनमें एक तो जुडिशियरी में रिफॉर्म से रिलेटिड है दूसरा आर्टिकल है डिफेंस केपिलिटी से रिलेटिड है तीसरा आर्टिकल जारखंड में अभी एक पैनल कॉंस्टिट्यूट किया गया है जिसमें ये देखा जा रहा है कि climate change को ध्यान में रखते हुए जो भी changes किये जाएंगे उनका क्या impact रहेगा और साथ में हम देखेंगे last में कि जो हम green transition की बात करते हैं उसके लिए पैसों की विवस्ता होनी बहुत ज़ादा जरूरी है तो उसके लिए क्या हो सकता है ओके तो चार आर्टिकल से देखते हैं इनको फरस्ट आर्टिकल है a court of the future आर्टिकल को लिखा फालियास नरिवन जी ने देखो यहाँ पर अपनी तरफ से court दे रहे हैं like old clock our judicial institution need to be oil wound up and set to true time बैसी दिसी बात है कि जब judicial system पुराना होता चला जाता है तो उसको maintenance की requirement होती है तो यह statement किसका है Lord Chief Justice of England and Wales ठीक है Lord Harry Wolf उनके द्वारा यह statement दिया गया था बोले यह की यह बात हमारे judicial system पर भी अप्लाई होती है आज हम देखे हमारे judicial system को हम क्या कहते है integrated judiciary तो उसकों के top पे कौन बैठता है Supreme Court जिसकी पकड़ या फिर Supreme Court के जो भी judgments होता है वो कहीं ना कहीं applicable होता है सारे जो भी हमारे judicial system है उन पर तो कुल मिला करके देखा जाए चाहे high courts हो जो कि हमारे देश में लगबग 18 high courts हैं जिनका jurisdiction है अठाई states और 8 union territories में और इसके अलावा बहुत सारे tribunals हैं central or state level पे जो कि throughout India function करते हैं इन सब में Supreme Court top पे बैठा है ठीक है इन सब के दुआरा अगर कोई भी verdict दिया जा रहा है तो उसके हिलाफ में अगर अपील करनी है तो Supreme Court top पे बठा है यह हम जानते हैं इसलिए हम Supreme Court को क्या बोलता है highest court is all pervasive कि हर जगहे पर अपना प्रभाव जो है वो रखता है Supreme Court तो कुल मिलाकर के बात यह है कि जब हमारा constitution लाए गया था तो constitution में जो provisions किये ग और कहीं ना कहीं highest court जो है हमारे देश का उसके हाथ में बहुत सारी powers रहती है और Supreme Court के द्वारा दिये हुए जो भी verdicts है वो binding भी होते है ठीक है चाहे दूसरे कोई भी courts हो या कोई भी authorities हो article 141 यह चीज कहता है तो खुल मिलाकर के चाहे कोई legislative order हो चाहे कोई executive order हो कोई भी activity हो वो highest court की scrutiny से दूर नहीं है यह हम जानता है अच्छे से ठीक है चाहे फिर वो constitutional amendment act ही क्यों ना हो अब देखो बात ऐसी है कि कैसे हम हमारे highest court को effective बना सकता है ओके तो ऐसे में कुछ reforms यहाँ पर बताया जा रहा है सबसे पहला तो यह बताया जा रहा है कि हमारी judiciary में जो institutions हैं च इनको अपनी independence ensure करना जरूरी है और इनकी independence का मतलब क्या हो गया judges को खुद को independent बनाना पड़ेगा ठीक है तब यह institution automatically independent हो पाएंगी ठीक है इसके लिए वो अपनी खुद की जो भी image है उसको preserve करे जैसे मानलो कई बार यह होता है कि corruption या फिर कह सकता ना कि ambiguity का issue आता है या judges ज मानलो किसी एक xyz judge के खिलाफ में कोई case है तो उसको adjudicate करने में judges जी काम करेंगे तो वहाँ पर partiality देखने को मिलती है तो वो चीज़े correct करने की जरूरत है तो independence को ensure करने के लिए हम United States of America से कुछ learn कर सकते हैं वो कैसे है USA में एक act लाया गया था 1980 में जिसको बोला गया Judicial Council Act of 1980 इसमें क्या था कि अगर कोई भी United States के judge के द्वारा United States के Supreme Court के judge के द्वारा High Court के judge के द्वारा कोई भी काम ऐसा किया जा रहा है जो की कही ना कहीं guilty है तो उसको adjudicate करने के लिए एक judges का panel constitute किया जाएगा जिसको बोला गया Judicial Council और वो judges का जो panel होगा न वो जोग है वो फिर appropriate action लेगा उस particular guilty judge के against है मतलब यहाँ पर judiciary के independence में maintain हो गई ठीक है और उनको जो judge कोई गडबड करता हुआ मिला उसके खिलाफ में कारिवाई भी judges का panel ही कर रहा है तो ऐसे में हमें यहाँ से सीखने की जरूरत है पर हमारे problem क्या है हमारे guidelines तो बहुत issue होती है पर एक law नहीं बना जाता है यह act है यह Congress का बनाया हुए act है वहाँ पर USA में तो ऐसे हमें एक law बनाने की जरूरत है 1980 का जब यह act आया था ना तो इसके basis पे एक case बना था वहाँ पर federal district judge थे जिनका नाम है John McBride तो उनके खिलाफ में जब कारवाई हो रही थी तो उन्होंने यह कहा बोले कि यह तो कहीं ना कहीं violation है हमारे constitution मतलब US में जब यह 1980 का act आया था ना इसके basis पे John McBride जो है उनके खिलाफ में कारवाई ही शुरू हुई थी तो इन्होंने अपनी appeal register कराई अलग-अलग courts में और क्या का कि बोले 1980 का यह जो act है यह judicial independence का violation है constitution की जो उनकी basic structure यह कह सकते हो बोले उस legislature के द्वारा और उस law के basis पे guilty judge को आप adjudicate कर रहे हो तो बोले यह तो violation हो गया power separation का पर आप देखोगे कि आप judges की impeachment का provision भी हमारे आप भी available है कि अगर judges जो है वो misbehavior in capacity में पाये जाते है तो उनको remove किया जा सकता है पारलेमेंट के द्वारा तो वहाँ पर Congress की यह काम करती है तो यह बात भी कही इनोंने कि यह काम तो Congress कर सकती है judges के panel कैसे कर सकता है उन्होंने appeal कर दी एक साल का इनका suspension रहा फिर एक साल बाद में पता पड़ा कि उनका suspension जो था वो temporary impeachment था अब देखो point क्या है कि वहाँ पर Supreme Court हो या फिर वहाँ के High Court हो हर एक entity ने उस particular law की जो constitutionality है उसक अबर एक institution that means judiciary के independence तो maintain रही रही है ना कि judges की अगर कोई भी malfunctioning है कोई भी अगर वो गडबड़ करते हैं ठीक है incapacity show करते हैं या mis behavior उनका show होता है तो उसको judge करने के लिए भी तो एक penalty तो constitute किया गया है मतलब judge के उपर नजर कौन रख रहा है दूसरे judges तो इसमें कोई accountability है ना उसमें कमी आ रही है public confidence है वो decline कर रहा लगातार तो ऐसी परिस्तितियों में हम यह नहीं कह सकते कि something will sometimes go wrong यह नहीं कह सकते हमें यहाँ पर improvement करने की जरुरत है American model से बहुत कुछ सीखने की जरुरत है तो यह 1980 का act है इससे यह lesson हो गया independence के लिए फिर बात आती है दूसर के द्वारा लगबग 200 से ज़्यादा reports दे दी गई है और वो reports में हर बार judicial governance को improve करने से संबंदेत उनके recommendation आई है और इसके लावा 2005 का एक case है उसमें भी तीन judges की bench ने Supreme Court की जो तीन judges की bench थी उसने भी कहा कि cases का जो management है ना वो सही तरीके से होना चाहिए नहीं हमारे यहाँ प आज के तीन judges की bench ने जो recommendations देती है उनमें क्या बात कही थी कि cases को तीन different tracks पे हमें tackle करना हो गई तो fast track एक normal track एक slow track वो depend करता है case की gravity पे इस case का नाम है the saline advocate bar association case पर देखो कि हमारे यहाँ पर क्या यह track system follow किया जाता है fast track का मतलब speedy trials normal track का मतलब जो चल रहा है उस process को continue और इसकी हो सकता है तो उनको slow track पे डाल दो पर क्या ऐसा categorization हमारे यहाँ पर होता है no और ऐसा ही कुछ बाते भी बोली गई है यहाँ पर law commission के different reports के basis पे तो यह एक case management में भी हमें कुछ improvement लाने के आवशकता है यह जो 2005 का judgment है इसमें बोला था कि detailed blueprint बनाओ जिससे कि कैसे cases को manage करो तो high courts को constitution के basis पे autonomy दी हुई है अब autonomy का मतलब किस point से administrative direction की एक high court अपना administration कैसे चलाएगा cases को कैसे manage होगा कौन से judges हैं वो case को सुनेंगे किस case को ज़्यादा priority दी जाएगी किसको delay रखा जाएगा उसमें supreme court की तरफ से भी कोई guideline नहीं issue की जा सकती ठीक है मतलब यह मुद्दा क खुद की अपनी खुद की approach का एक high court की का पर हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा problem कहा है कि जो cases का due है na cases का tendency वो high courts में ही जादा है क्यों high courts किसी के लिए answerable नहीं है high court का verdict अगर कुछ आ जाता है तो उस verdict को appeal करने के लिए supreme court में रहता है ठीक है और high court में कोई appeal आती है तो मतल हाई courts की accountability ensure करना बहुत जादा जरूरी है अगर हम हमारी effective judiciary चाहते हैं तो इसके लिए क्या किया जाए supreme court को empower किया जाए बही आप यह responsibility लो कि high courts की functioning इस तरीके से हो कि वो कहीं पर भी ऐसा ना सोचे कि हाँ हम तो केवल bypass का का काम कर रहा है ठीक है ना किसी के लिए accountability है ना उनक का कोई काम करने का जो है एक fix pattern है ठीक है तो ऐसे में supreme court को यहाँ पर पकड़ बनाने की जरूरत है क्योंकि हमारे यहाँ पर highest tendency अगर cases की देखोगे तो वो high courts में देखने को मिलती है यह बताए जारी है इसके लाबा judges है उनका खुद का भी अपना खुद का personal behavior भी अच्छा ह होना चाहिए जैसे अपनी खुद की सालाना financial जो statements है उनको disclose करे publicly जब supreme court के judges यह काम करेंगे तो high court के judges को भी करना पड़ेगा और यह चीज देखो world की oldest democracy USA के supreme court के judges के द्वारा किया जाता है तो फिर world की most populous democracy में क्यों नहीं हो रहा है वही इस चीज में देखो एक best क्या होग कि जब judges अपनी खुद की financial details को publicly disclose करेंगे ना तो state level या फिर parliament level पे जो ministers है MPs MLs है उन पर भी obligation बनेगी कि भईया जब judges यह अपनी properties के बारे में disclosure कर रहा है तो आप भी करो ठीक है तो कुलमिलागर के भगवत गीता के तीसरे chapter से यह एक lesson लिया जा सकता है जो कि हमारे freedom struggle के time प ने कहा था कि बात ऐसी है कि जब भी great man कुछ करता है ना तो वह एक example की तरह set होता है फिर लोग भी automatically उसको follow करना शुरू करता है तो judges को यह काम करना होगा तो यहाँ पर तीन recommendations देदी writer ने चलते चलते हैं कि कैसे हम हमारी judiciary को effective बना सकते हैं ठीक है आगे चलते है नेक्स आर तो उस टाइम पर हमारे Prime Minister रहेंदर मोदीजी ने क्या कहा कि हम आक निर्भरता की तरफ बढ़ना चाहते हैं और India बहुत गती से बढ़ भी रहा है आज के टाइम पर हम target लेकर के चल रहे हैं कि हमारी economy पांच trillion dollar की economy आ जाए absolute terms में पर सच बात एक ये भी है कि national security में बहुत स ज़्यादा foreign supplies पे dependent हैं अगर हम military hardwares की बात करें पहले हम USSR से ज़्यादा import किया करते थे अब रश्या से करते हैं ऐसी परिस्तितियों में हम जब खुद की vulnerabilities को address करें कि हम कहां कमजोर पड़ते हैं तो वहां पर defense में बहुत ज़्यादा external aspects पे depend करना हमें कही ना कही weak बनाता ह जो 5 trillion dollar की economy हम बनना चाहते हैं उसको sustain कराने के लिए हमें self sufficient self reliant होना ज़रूरी है ठीक है अब आप देखो कि एक meaningful और credible strategic autonomy that means हम चाहते हैं कि हमारे उपर कोई भी बाहरी ताकत इस तरीके से दबावना बनाए कि जी उनके हिसाब से हमें हमारे decision लेने पड़े हम हमारे decision हमारे हिसाब से ले हमारे national interest मिले तो उसको हम बहुत है strategic autonomy और उसमें भी एक meaningful manner में और एक acceptable manner में कि world community उस चीज़ को recognize करे कि हाँ वाकई में इंडिया ने जो कदम उठा है उसके बीचे बहुत बड़ा logic भी है इंडिया के पास में strength भी है तो ऐसी परिस्तितियों में हमें हमारा टेस्ट लिया है जो आपको पता है गलवान setback जिसमें चाइना ने हमें aggression दिखाया और उस aggression की वज़े से कहीं ना कहीं बहुत 50,000 से भी जादा हमारे cynic जो है हमें deploy करने पड़े थे लदाक वाले region में तो कुल मिलाकर के बात ही आए कि हमें हमारे उपर कोई दबाव ना बन है अभी तक हम 75 countries को defense material है वो export करते है equipment export करते है जैसे 2021-22 का अगर particular data देखें तो defense export इंडिया से कितना रहा 1.59 billion dollar जो कि 13,000 करोड रुपए के लगबग हो जाता है और government का target है कि जल्दी से जल्दी 5 billion dollar लगबग 40,000 करोड रुपए तक का defense material या फिर equipment जो है हम export करें आने वाले time पर तो कुल मिलागर के बात क्या है कि silver lines तो है पर अभी भी बहुत पीछे हैं हम जितना हमें आगे होना चाहिए था आज की परिस्तितिया क्या है रशिया ने उक्रेइन पे इन्वेड कर दिया कोविड अभी पीछे हट रहा है global economy recession में फसी पड़ी है रुपी जो है वो ल defense manufacturing ecosystem डवलाब करना चाह रहे है न यह सारी चीजे जो है जो अभी हमने बात की यह सारी चीजे मिलके challenge का काम कर रही है हम investment को attract नहीं कर पा रहे है ठीक है आपको पता है न किस तरीके से है foreign portfolio investors है या फिर जो भी investors है वो इंडिया की बजाए आप developed countries की तरफ attract हो रही है क्योंकि developed countries मनको interest return अच्छा मिल रहा है ठीक है तो कुल मिला के बात ऐसी है कि हम आत निरबर्दा की तरफ जाना चाहते हैं तो हमें जो भी कमिया रह रही है हमारे half पर हमारे part पर वो पूरी हो वैसे अभी तक हमने इतना बुरा perform भी नहीं किया है recent अगर कुछ हम success stories की बात करें तो उ SLBM that means submarine launching ballistic missile जो कि INS Arihan से हमने launch करके test किया ये भी हमारा हो गया इसके अलाबा जो C295 military transport aircraft है उसकी manufacturing के लिए हमने decision final out किया है इसके अलाबा प्रिचंट LCH that means light combat helicopter है उसको हमने induce किया हमारी आर्मी में हमारे defense sector में इसके अलाबा रश्या के साथ में हमने deal sign किया जिसके basis पे Kalashnikov type lightweight weapon जो है arms बंदुके है गंस है वो हम हमारे आपर produce करेंगे तो कुल मिलागर के देखा जाए तो ऐसी बात भी नहीं है कि इंडिया ने कोई progress नहीं की है Progress की है और सवाल क्या है कि अभी भी जो हमारा objective है आतनिर्भरता का उसको achieve करने में जो कमिया है उन पर हमें काम करना होगा हमारे सामने made in India प्रोग्राम को अगर हम देखें global level पे और ज़्यादा acceptability दिलाना चाहें तो उसमें और क्या challenges है देखो सबसे बड़ी तो बात क्या है कि हमारे आपर design और manufacturing capacity अभी भी उतनी नहीं है जितनी हमें चाहिए चाहे वो combat weapon की बात करें और offensive weapon की बात करें ठीक है न मतलब competent जो हमारा aspect होता है जिसमें हम deal करते हैं सीधा weaponry के basis पे अभी भी हम बहुत जादा depend कर रहा है foreign supplies पे ठीक है अब जैसे हमने बात की कि हम यहाँ पर C-295 aircraft पर वो produce करने वाले हैं Airbus के साथ collaborate करके ठीक है अब यहां भी France लिखा हुआ मुझे जाते के दाना रहा है Airbus का जो है अब यह जो C-295 transport aircraft है हम Spain के साथ collaboration में है इसमें ठीक है तो कुल मिला करके देखे जाए तो यह manufacturing की बात हम कर रहे है इसमें से एक segment तो आएगा Spain से already manufactured और बाकी यहां पर हमारे यहां पर domestically manufactured होगा आप देखो कि engine, avionics, landing gear यह कई instrument कई parts है इस aircraft के जो की हम बाहर से बने बनाए खरीद रहे है तो यह जो चीज है ना यह domestically होनी चाहिए हमारे local level पे होनी चाहिए ठीक है चाहिए हम 155 mm artillery gun है उसकी भी designing की बात भी करें तो वो हमा एक ऐसा ecosystem nurture करना बहुत ज़्यादा जरूरी है और इसके पीछे एक logic क्या है कि क्यों हम design और manufacturing में पीछे हैं देखो हमारे यहां पर GDP का अगर हम बात करें ना GDP का कितना हिस्सा defense research and development में invest करते हैं तो वो केवल 0.66% ही आ रहा है इंडिया research and development में बहुत कम पैसा खर्च करता है ओके यह बात world bank की एक report के basis पे हम बोल रहे हैं तो जरूरत किस चीज की है research and development में GDP के comparison में हमें और ज्यादा allocations करना ठीक है world का average है कितना 2.63% जबकि हम कितना कर रहे है 0.66% तो कितना पीछे है clear इसके अलावा दूसरे country से compare करें तो इस्राइल देखो 5.44 US 3.45 जपान 3.26 जर्पनी 3.14 चाइना 2.4 तर्की 1.09 तर्की से भी पीछे है हम हमारे defense research and development में investment की बात करें तो तो कुल में लाकर करके हमें एक composite culture develop करने की ज़रूरत है कि कैसे हम हमारे यहाँ पर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी requirements को पुरा करने के लिए हम research and development promote करें ठीक है defense sector में clothing, helmet, surveillance equipment, brahmos, missile यह सारी चीज़े हैं इन पे हम काम करें तो ठीक रहेगा फिर हम बात करें कि helicopters के जो variant है ALH या LCH उनमें भी देखें तो manufacturing के तो हम बात कर रहे हैं कि हाजी इंडिया में हो रही है पर सवाल क्या है कि क्या engine इंडिया में designed है, इंडिया में manufactured है, answer is no, import कर रहा है मुसको answer is research and development में हमें ज्यादा focus करना होगा और इस चीज़े सम्मंदित, जल्दी से जल्दी एक कैतना adequate decision लेने की ज़रुआतर वो decision making body कौन सी है, cabinet committee on security, वो इसमें काम ले सकती है ठीक है, इंडिया के पास में industrial design और manufacturing का जो system है, उसमें कमजोरी है South Korea और चाइना ने जिस तरीके से progress किया ना पिसले 50 सालों में, exactly उसी progress को हमें ensure करना था, पर हम वो बस miss कर चुके है पर वो ही बात है, देर आए दुरुस्त है, कोई late लतीफ ही नहीं है आज के टाइम पर design और manufacturing में semi-conducted chips पर बहुत ज़्यादा focus किया जा रहा है आपको पता है, जो हम green energy की बात करते हैं, clean energy की तरफ switch करना चाह रहे है, climate change को tackle करना चाह रहे है electric vehicles की बात करते है, solar panel की manufacturing की बात करते है, automation की बात करते है, artificial intelligence की बात करते है या फिर overall मैं बात बोलू तो industrial revolution 4.0 की बात करते है तो कुल मिला करके semiconductor chips में हमें देखा जाए, तो आज US और चाइना के बीचे में rivalry भी इसी बात को लेकर करके चल रही है MSP group जो है, वो establish किया गया, US की leadership में, उसमें इंडिया को member नहीं बनाएगा, इंडिया कोशिश कर रहा है पूरी कि कैसे भी करके हम वहाँ पर अपनी पकड़ बनाए, तो ऐसे में ये एक और चीज है तो research and development हो जाए, semiconductor chips के designing की बात कर दें, इसके अलावा अगर हम domestic capacity की बात करें, उस पर ध्यान दें, industrial design और manufacturing infrastructure अब वो available कराएं, तब जाकर के defense requirements को हम पूरा कर पाएंगे और export हमारा और बढ़ पाएगा, पर एक paradox से यहाँ पर क्या आता है, मतलब एक conflicting aspect क्या आता है, क्या, कि हमारे यहाँ पर तो problem है, कि manufacturing कम हो रही है, पर वो ही चीज अगर देखी जाए, तो international जो भी बड़ी-बड़ी कंपनिया manufacturing करती है, हाना global semiconductor chip fabrication के अगर बात करें, तो वहा यहाँ locally manufacturing capacity को develop कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि आप खुद देख लो, बड़ी-बड़ी कंपनियों के CEO's देख लो, ठीक है, California में जो Los Angeles है, Los Angeles ने मुझे नाम याद नहीं रहे है, एक second मैं बताता हूँ आपको, हाँ California की जो Silicon Valley है, वहाँ पर बड़ी-बड़ी कंपनियों operate कर रही है, उन कंपनियों जो digital platforms पर है, technical companies है, technical giant companies है, उनमें leading role Indian brains कर रहे हैं, तो बुलो इन चीजों को हमें तयार करना होगा, हमें हमारे techno strategic landscape को develop करना होगा, तब जाकर के हम आगे progress करेंगे, defense में भी और बाकी और जो aspects हैं उनमें भी, तो ये एक article होगया हमारे defense related, next article है climate in रा की गई है, उस task force का काम क्या है जी, कि green economy की तरफ हम switch करना चा रहे हैं, तो जारकंड जो है, एक mineral rich state है, और उसमें भी कोईले की ज्यादा quantity जो है, वो available है, इंडिया में जितना coal reserves का 25% तो जारकंड जारकंड में है, और हम जब climate change को tackle करना, green economy की बात करते हैं, तो coal पर dependency हमार देखा जाएगा कि जो हम coal mines का use करते हैं, उसको phase out करना है, coal based industries को जो हम renewable energy की तरफ ले जाना चाते हैं, या फिर clean and clear energy की तरफ ले जाना चाते हैं, तो ऐसे में जारकंड जैसे state की economy डगमगाएगी की नहीं, अच्छा state डगमगाएगा, वो इतने से काम नहीं चलेगा, इसके पूरा assess करने का target दिया हुआ है, क्योंकि Conference of Parties 26 में जब Glossgo में meeting हुई थी, तो इंडिया ने अपनी तरफ से क्या commitment दिया था, कि 2030 तक हमारी energy requirements का 50% हम renewable energy से पूरा करेंगे, और इसके लावा क्या का था, कि हम 2070 तक आते आते carbon neutral होने की बात भी कर रहे हैं, जिसमें climate friendly technologies पे हम rely करेंगे, तो ऐसी परिस्तितियों में coal dependence से reduce होगी, तो ज़ारकन जैसे states में बहुत ज़्यादा crisis आ सकता है, तो उसका पहले से assessment करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और ये चीज बाकी states को भी learn कर नीचे ज़ारकन से, अब देखो, ये जो particular task force है ये एक साल में अपने report submit करेंगे, देखना क्या है इनको, कि climate change को mitigate करने के लिए, जो कोई भी कारवाई की जाएंगी, उसके क्या social economic consequences देखने को मिलेंगे, इसका local community के जिंदगियों पर क्या असर पड़ेगा, क्योंकि CDC बात जारगन के 25% reserves के हमने बात की न, coal reserves की, इंडिया के total की, तो ऐसे में वहा projects हैं, उनकी auditing proper होनी चाहिए, कि environmental impact क्या आता है, जिसको हम बोलते हैं, environmental impact assessment, देखा जाएगी project का क्या असर है, आसपास में रहने वाले लोगों पर, वहां के environment पर, वहां की ecology पर, और अगर उसको आप assess करके, आप जो भी developmental project के नाम पर, जो भी कोई company काम कर रही है, सरकार काम कर रही है, तो उसका compensation लिया जाए, कि भाईया, इतना नुकसान हो रहा है, इसके बदले में आपको इतना ही afford करना पड़ेगा, खर्चा जिससें की local community की, जो rehabilitation है, वो की जा सके, ठीक है, इसके अलावा, हमारे देश में, जो global warming को tackle करने के लिए, जो काम किये जा रहे है, उस इसा तो है नहीं कि बड़ा आसान रहेगा, ऐसे की भी बहुत जादा जरूरत पड़ेगी है, आज अगर fossil fuel based हमारी economy में जो भी activities होती है न, उनमें अगर देखो तो लगबग, 10 लाग के लगबग लोगों को रुजगार मिला हुआ है, अब आप fossil fuel पे dependency को अगर हटा रहे हो तो इसका मतब 10 लाग लोगों को बेरुजगार बनाने की तयारी हो रही है, तो क्या किया जाए इसके लिए, इसके लिए इनको training दी जाए, जिससें की ये non fossil fuel based industries में अपनी job ढून सके, दूसरी चीज, नया जो कुछ भी आप investment कर रहे हो, वहाँ पर priority में रखा जा सकता है, क तो के वाल hydrocarbons के emission को लेने से related ही नहीं है, हम forest conservation पर भी focus करना है, COP26 में हमारा जो पंचामरित था, उसमें forest coverage के related भी हमने commitments दिये थे, तो उस पर भी हमें जब काम करना है, तो वहाँ पर वही बात आ गई, लोगों की livelihood को हम बिलकुल ignore नहीं कर सकते, बस यह चीज आ रही है, state government को भी देखो, proper assessment करना चाहिए, और regular plan के basis पर, जब भी budget बनेना, जब भी budgetary allocations हो, तो उस budget में climate के नाम पर भी dedicated fund होना चाहिए, जिसके आधार पर आप state level पे अपनी जो energy requirements हो, उनको भी switch कर सको, और जिन लोगों की जिंदगियों पर उस transition का असर पड़े, उनकी भी livelihood ensure की ज जा सके, फिर चाहिए, वो energy project हो, या construction करना हो, बड़े project का, चाहिए, डैम हो, road हो, कुछ भी हो, तो एक proper होना चाहिए, budget making का system, ठीक है, तो जारखंड का यह, जो कदम है, यह बिल्कुल सही दिशा में है, इस से बाकि states को भी learn करने की ज़रुरत है, next article of financing, just transition, article को लिखा यहाँ पर, आची रस्तोकी ने, देखो इनका यह कहना है, जो अल्रड़ी हम बहुत discussion कर चुके हैं, कि COP27 अभी शर्म अलशेक, इजिप्ट की सटी में चल रही है, वहाँ पर बातचीत हो रही है, कि जी कैसे हम clean energy की तरफ transition कर सके, तो writer यहाँ पर एक story बतागर के final, एक जो point बोल रहे हैं वो यह, कि जी सबसे पहली चीज़ तो जब आप transition की तरफ जाओगे, तो आपको सबसे बड़ा objection आएगा, trade industries की तरफ से, trade unions की तरफ से, और local bodies की तरफ से, कि हमारी जिंदगियां बहुत ज़्यादा dependent है, जिसको आप fossil fuel या फिर कहते ना क पॉल्यूटिंग सेक्टर जो बोल रहे हो, उस पर हमारे dependency बहुत है, जारकन वाला case ही ले लो आप यहां पे, तो वो object करेंगे definitely, तो आपको उसके लिए alternate तयार करना पड़ेगा, और alternate में आपको क्या चाहिए, पैसा, money चाहिए, सबसे पहली चीज तो, जिन लोगों का पहल भी discuss कर चुके हैं, कि United States of America में एक inflation reduction act लाया गया था, बाइटन administration के द्वारा, जिसमें 370 billion dollar का provision किया गया है, कि climate change और clean energy की नाम पर, इतना रुपिया जो है, वो American economy में खर्च किया जाएगा, उससे चाहिए लोगों की जंदगियों पे जो impact आरा है, livelihood पे इंपक्ट आर पैसे की shortage है ना, उसको full करना जरूरी है, और यही मुद्दा है, show the money, कल हमने बात की थी ना, बाते तो बहुत बड़ी बड़ी कर रहे हैं, पैसा तो दो, South Africa में अभी recently कुछ changes किये गए थे, 8.5 billion dollar का वहाँ पर investment हुआ है, जबकि ज़्यादा कोई changes नहीं किये हैं, तो बोल है कि क्या multilateral development banks हैं, वो इस तरीके के transition के लिए पैसा allocate करने के लिए ready हैं, अब बाते तो वो कर देते हैं कि हाँ जी हम allocate कर देंगे clean energy के लिए, renewable energy के लिए, हना, या फिर जो भी हमारा just transition है उसके लिए, जिससे climate change को tackle किया जाए, पर वहाँ पर जब governance structure को देखा जाता है, जैसे हम कल बात कर रहे थे, कि America में सबसे बड़ा challenge क्या है, internal politics, वहाँ के Republicans जो है, Donald Trump के party के लोग, वो मानते ही नहीं कि climate change भी कोई सचा ही है क्या, तो ऐसा ही कुछ यहाँ पर भी यह जो multilateral development banks है ना, international financial institutions में decision making में problem आती है, तो इसके लिए क्या किया जा सकता है, बोला हमारे इसमें developing countries है ना, उनका भी अच्छा खासा पकड है, ठीक है, उनका representation भी अच्छा है, commitment जो है developed countries की, यह भई हिनिवली देंगे, तो वो चीज वहाँ पर इस चीज को दबाव में लाने की जरुरत है, यह है में मुद्दा यहाँ पर, ठीक है, discussion यहीं कितम है, और एक article और है, वो आप खुद से देख लेना, जो में का गुरु स्वामी जी का है, ग्रे एयर वाला, दिल्ली में pollution से related, ठीक है, discussion यहीं कितम है, thank you.